Hey guys, good evening, good afternoon, कैसे हैं आप लोग? <clears throat> आपका मोस्ट वेलकम हमारे session में। दोस्तों क्या मैं लाइव हो चुका हूँ? हम्म। तो मैं लाइव हो चुका हूँ, I hope कि आप मुझे देख पा रहे हैं। और दोस्तों आज हमारा IDBI bank exam set 9 है, हम इसकी बात करेंगे, लेकिन उसके पहले कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन आपको हम देंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने आनी चाहिए। तो दोस्तों ये तो हमारी क्लास है फॉर द IDBI, लेकिन आपके एग्जाम में current affairs एक मेजर रोल प्ले करता है। और current affairs पढ़ने के लिए हमारी दो क्लास होती है, एक होती है unacademy पे सुबह 8 बजे, डेली current affairs मॉर्निंग में 8 बजे, और उसी पर बेस एक क्लास हमारी होती है unacademy स्पेशल पे, ठीक, फ्री क्लास। जैसे गाइस आज ट्वेंटी सेवेंथ है, तो ट्वेंटी सेवेंथ जून को ये हमारी क्लास होगी होगी, ठीक है। टाइमिंग होगी इसकी रात में दस बजे दस मिनट पे, टेन टेन पी एम पे, और टॉपिक current affairs MCQs आपकी ये क्लास होती है, ठीक है दोस्तों। तो ये क्लास ध्यान दीजिएगा, डेली क्लास ये भी होती है unacademy स्पेशल पे, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास आपकी है दोस्तों। अब अब बात करते हैं अपने बैचेस के बारे में दोस्तों। तो आप चूंकि हमारे पेड बैच की बात करें तो गाइज आरआरबी का नोटिफिकेशन आ चुका है, उसके बाद सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, शायद कल या परसों में ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन मिल रही है, क्लरिकल का भी आ जाएगा, ibps, ठीक है। तो unacademy के पेड बैचेस कॉन्टिन्यूस लाइव हो रहे हैं, टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे आपको पढ़ाते हैं और आपके लिए इसमें बेटर डील चल रही है। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये सारे बैच आप ज्वाइन करते हैं तो क्या मिलता है आपको हमारे बैच में, ठीक है। आपको हम पूरा सिलेबस कवर कराते हैं, ठीक। कोर्स इंग्लिश में, हिंदी में सब में मिलती है, जिसमें आपको पढ़ना है पढ़ सकते हो आप। Learner with India, learn with top educators, तो इंडिया के टॉप एजुकेटर्स जो हैं उनसे आप पढ़ाई करते हो, आपको पीडीएफ मिलता है, अनलिमिटेड एक्सेस टू टेस्ट मिलते हैं, वीकली क्विज मिलते हैं, मॉक टेस्ट मिलते हैं, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग session मिलते हैं आपको। ये सब कुछ तो मिलता ही मिलता है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलता है, फुल लेंथ पूरा, ठीक है, हमारे बैच में ही, ठीक है। इसके बाद आज के डाउट फीचर, अगर आप, आप क्लास पूछने क्वेश्चन नहीं पूछ पा रहे हो, है ना, तो आपके लिए ऑप्शन क्या है, अपने डाउट का आप स्क्रीनशॉट लीजिए, और अगर आप ऐप यूज करोगे या वेब यूज करोगे तो आपके सामने डाउट एंड सोल्यूशन का ऑप्शन आता है, ठीक है। वहां पर जाकर आस्क ए न्यू डाउट पे क्लिक कीजिए, आपके सामने विंडो खुल जाएगी इस तरह से। वहां पर स्क्रीनशॉट अपलोड कर दीजिए तो unacademy की तरफ से आपको इसके लिए सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी आपको फ्री है आपके लिए। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों। अब देखिए, तो इस समय आपके लिए ऑफर चल रहा है और ये ऑफर जो है वो 30 जून तक है बस। और इस समय unacademy आपको 20% फ्लैट डिस्काउंट दे रही है, ठीक है। यानी जब आप पेमेंट करने आते हैं तो हमारा कोड ए वी पी लगाइए 10 और इससे आपको 20% का फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो फीस कितनी होगी आपकी, देखिए unacademy आपको दो तरीके से एडमिशन कराती है, एक प्लस और एक आइकॉनिक, ठीक। तो प्लस में अगर हम बात करें दोस्तों तो 12 महीने की फीस कितनी है हमारी? पांच हजार नौ सौ निन्यानवे, ये देख लीजिए आप, और 24 महीने की सात हजार एक सौ निन्यानवे। तो फीस काफी कम हो चुकी है इस समय। अगर हम आइकॉनिक की बात करते हैं गाइस तो कितनी फीस आपकी? 12 महीने की आपकी सात हजार एक सौ निन्यानवे और 24 महीने की आठ हजार तीन सौ निन्यानवे रुपए। तो ये फीस पड़ रही है आपकी केवल, और ये ऑफर केवल 30 जून तक है। तो आपसे मैं बोलूंगा कि आप एडमिशन ले लीजिए, वरना फिर ऑफर खत्म हो जाएगा, तो फिर आपको फीस काफी महंगी पड़ेगी, ठीक है। तो ये है, देख लीजिए दोस्तों, आपके सामने डिस्काउंट का है, ठीक है। तो ये हमारे बैच के बारे में बात हम कर रहे हैं। तो अभी फीस क्या है वो आपने दिखा दिया आपको, ठीक है। चलिए तो आज हम सेट 9 की बात करेंगे, हमारे पास कौन कौन से क्वेश्चन है हम सारी बात करें दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर आ रहा है और ये पहला क्वेश्चन है, what can be the higher denominated value of a bank note in India. यानी हमारे देश में सबसे बड़ा बैंक नोट कौन सा हो सकता है। सकता है मैंने बोला है। हमारे देश में करेंसीज की बात करें तो सबसे बड़ी करेंसी कौन सी हो सकती है, ये आपसे पूछा गया, आंसर आपको देना है। What is the right answer दोस्तों। मानस भाई ढेर सारा प्यार आपको भी। और यहां पे हमारा आंसर दोस्तों क्या होगा, देखिए जब भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है सबसे बड़ी करेंसी कौन सी हो सकती है, तो हमारा आंसर क्या होगा, दस हजार रुपए। दस हजार रुपए करेंसी सबसे बड़ी करेंसी हो सकती है, और ये पहले भी होती थी। 1978 में, 1978 में नोटबंदी हुई थी, आपको पता भी है। हमारे देश में टोटल 3 बार नोटबंदी हुई है। एक बार हुई है 1946 में हुई है, एक बार 1978 में हुई है, और एक बार 2016 में हुई है, ठीक है, 3 बार हुई है। तो 1978 में ये नोट बंद हो गया था, ठीक है, उसके बाद कभी नहीं आया, ठीक दोस्तों। तो अगर करेंसी पूछेगा आपसे दस हजार रुपए, अगर मान लीजिए एग्जाम में कॉइन पूछता है आपसे कि सबसे बड़ा कॉइन कितना हो सकता है, तो आप क्या बोलोगे, एक हजार रुपए। तो करेंसी पूछेगा तो दस हजार रुपए, कॉइन पूछेगा तो हजार रुपए कॉइन, इससे बड़ा कॉइन नहीं आ सकता है, ठीक है। लेकिन हमारे देश में अगर हम करेंसी की बात करें तो अभी आप देखते हो सबसे बड़ी करेंसी दो हजार रुपए की है प्रेजेंट में, इसके ऊपर कोई करेंसी नहीं है। और कॉइन की आप बात करेंगे तो हमारे देश में बीस रुपए कॉइन है, उसके ऊपर कोई कॉइन नहीं है। अब ये बोलना कि सर हमने पढ़ा था current affairs में कि सौ रुपए कॉइन आया डेढ़ सौ का, वो सब कॉइन आपके लिए नहीं होता है, वो सब कॉइन लिमिटेड एडिशन होते हैं, म्यूजियम के लिए होते हैं। तो बीस रुपए कॉइन से कोई कॉइन नहीं है हमारे देश में, ठीक है, याद रखिएगा। पहला क्वेश्चन था हमारा, ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। Question number 2, where are the currency press of SPMCIL, मतलब security printing and minting corporation India limited located. तो हमारे देश में एसपीएमसीआईएल के अंडर में जो करेंसी प्रिंटिंग प्रेस है वो कहां कहां है, मैं आपको ऑलरेडी इसी session में पढ़ा चुका हूं, आपको याद है कि नहीं, देखते हैं एक बार जरा। हमारा आंसर क्या होगा, यहां पर आप सी बोल रहे हो, अच्छा गुरप्रीत सिंह बी बोल रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमारा आंसर क्या होगा, देखिए तो हमारा आंसर हो जाएगा Nashik and Dewas, option number C. मेरी बात ध्यान सुनिए देखिए दोस्तों, हमारे देश में चार करेंसी प्रिंटिंग प्रेस है, ठीक, एक नासिक में है, एक देवास में है जो आप देख रहे हो, एक सालबोनी में है, सालबोनी वेस्ट बंगाल, सालबोनी, और एक आपका मैसूर में है, ठीक है। तो नासिक और देवास जो है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अपनी प्रिंटिंग प्रेस है एसपी एमसीआईएल। और सालबोनी मैसूर जो है वो आता है B R B N M P L, B R B N M P L, और ये आता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंडर में, ठीक है। तो ध्यान देना, यानी दो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और दो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो कंपनी है वो कौन सी है, S P M I C L, और जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वो कौन सी है, B R B N M P L, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू की हम बात कर रहे थे, नासिक देवास हमारा सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री है बेसल थर्ड कैपिटल रेगुलेशन या norm were released by the Basel Committee on Banking Supervision as a global regulatory framework for more resilient bank and banking system on which date or year. Simple भाषा में अगर मैं बोलूं आपसे तो बेसल थर्ड नॉर्म कब आया था, बेसल थर्ड नॉर्म कब आया था ये आपसे पूछा गया है। आंसर आपको ठीक देना है, what is the right answer. Simple भाषा में सर आईडीबीआई एग्जाम में कंप्यूटर आएगा, शोभित जी एग्जाम इतने पास है आपको ये भी नहीं पता स्ट्रक्चर क्या आपका नहीं आएगा, चिंता मत करिए। चलिए, तो बेसल थर्ड नॉर्म कब आया था ये आपसे पूछा गया दोस्तों। देखिए 2008 में मंदी आई थी, अमेरिका से आई थी और पूरे वर्ल्ड में आई थी, और 2008 में जो मंदी आई थी वो बैंकों डूबने की वजह से आई थी। इसीलिए इसके बाद क्या हुआ, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2010 में बेसल थर्ड नॉर्म किया था लागू। Option number A is the right answer, Basel third norm, Basel, Basel, B A S E L, Basel, ठीक है। तो Basel committee on banking supervision, ध्यान देना, ठीक। तो ये टाइम टू टाइम पे अपने नॉर्म्स निकालती है। तो बेसल थर्ड नॉर्म कब आया था, दिसंबर 2010 में आया था, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, as per the Basel third implementation in India minimum tier one capital must be how much percent of the risk weighted asset on going basis. तो बेसल थर्ड नॉर्म के हिसाब से बैंकों की मिनिमम टीयर वन कैपिटल कितनी होनी चाहिए ये आपसे पूछेगा। मिनिमम बोल रहे हैं, मैक्सिमम हो सकती है, मिनिमम सर इकोनॉमी के क्वेश्चन होते हैं, इकोनॉमी जैसे आपने पहला करेंसी पढ़ा, वो इकोनॉमी था आपका। इकोनॉमी में क्या होता है, एक भाई सिंपल करेंसी आती है आपकी, मॉनेटरी पॉलिसी आपकी आती है, फिस्कल पॉलिसी आती है, फॉरेन ट्रेड आपके आते हैं, नेशनल इनकम क्या होता है, तो होता है। तो यहाँ पे आंसर हमारा क्या होगा, देखिए देखिए दोस्तों इसका आंसर होगा सेवन परसेंट ऑप्शन नंबर बी। तो सुन लीजिए, देखिए बेसल थर्ड नॉर्म के हिसाब से क्या क्या बोला गया है, ठीक है। देखिए कि बैंकों की कोर कैपिटल, बैंकों की कोर कैपिटल, बैंकों की कोर कैपिटल होनी चाहिए 5.5 परसेंट, ठीक, ऑफ रिस्क वेटेड असेट जो लिखा हुआ है यहां पे, ठीक है। और देखिए tier one capital, tier one capital, tier one capital should be seven percent, जो यहां पे शो में जो पूछा क्वेश्चन, ठीक। और देखिए टीयर टू कैपिटल कितना, टू परसेंट, यानी कि चौथा पॉइंट टोटल कैपिटल, यानी टोटल कैपिटल की बात करें तो नाइन परसेंट। इसके अलावा पांचवा point capital conservation, conservation buffer, capital conservation buffer, ये कितना, टू पॉइंट फाइव परसेंट। ये सब लिख लीजिएगा सब, ठीक है, ये सारे पॉइंट लिख लीजिएगा जो बता रहे हैं यहाँ पे, ठीक। तो core capital should be five point five percent, tier one capital seven percent, tier two capital two percent, यानी total capital nine percent, and capital conservation buffer should be two point five percent of the risk weighted asset. तो ये सारे पॉइंट आपके सामने मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपको, ठीक है, इसे याद कर लीजिएगा। अब जो नए बच्चे हैं वो ये देखिए याद कर लीजिएगा, क्योंकि बेसल नॉर्म सबसे टफेस्ट और कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है। तो ये मैं समझाने जाऊंगा तो दो तीन दिन लगेंगे मुझे समझाने में, उसे अच्छा आप रट्टा मार लो, काम आपके एग्जाम में हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, what is the market structure called that, देखो ये भी इकोनॉमिक्स है, ये प्योर इकोनॉमिक्स है। What is the market structure called that is characterized by a single seller selling a unique product in the market? यानी हम उस बाजार को क्या बोलते हैं जिस बाजार में केवल एक विक्रेता होता है, सेलर होता है, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हमें उसी से सामान लेना पड़ेगा जैसा भी वो बना दे, जैसा बनाए, चाहे खराब बनाए अच्छा बनाए, जो बनाए, हमें उसे खरीदना पड़ेगा। इसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों, सिंगल सेलर मार्केट को हम क्या बोलते हैं? तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं मोनोपोली, ऑप्शन नंबर सी। आपने ये वर्ड सुना होगा और यूज भी करते होंगे आप मोनोपोली। आप कहते हैं यार उस जगह मोनोपोली हो गई है। मोनोपोली का मतलब कि वही है कि और कोई नहीं है।
तो क्या इसका कोई एग्जाम्पल हमारे देश में है? जी हाँ है, बिल्कुल। इसका एक एग्जाम्पल है भारतीय रेलवे। भारतीय रेलवे में केवल सरकार है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, कोई भी प्राइवेट कंपनी और हमारे देश में रेलवे नहीं चलाती है। आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, न हमारे देश में रिलायंस चलाती है रेलवे, न टाटा चलाती है। केवल एक एग्जाम्पल भारतीय रेलवे। अगर सरकार ने ट्रेन के टिकट के दाम बढ़ा दिए, you will have to accept it, है ना। तो कहने का मतलब जो सरकार चाहेगी वही होगा। तो ये हमारी मोनोपोली का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। आप बोलेंगे सर आजकल तो प्राइवेट ट्रेन भी चल रही है। प्राइवेट ट्रेन चल रही है, लेकिन रेलवे है किसका? सरकार का है ना। पटरी किसकी है? सरकार की है ना। हम अगर भाई प्राइवेट कंपनी को अथॉरिटी कौन दे रहा है? गवर्नमेंट दे रही है ना, वो चाहे बंद कर दे, तो सरकार सबसे ऊपर है, ठीक है। देखिए फिर से आइडिया कंप्यूटर आता है। शोभित जी आप या तो मेरी क्लास ठीक से करिए या मत करिए आप क्लास, आपको मैंने पहले ही बोल दिया है, आपका आंसर आप सुन नहीं पा रहे हैं। चलिए, तो, तो ऐसा मार्केट जहां पे केवल एक हमारे पास ऑप्शन, उसे हम क्या बोलते हैं? मोनोपोली बोलते हैं। Option number C is the right answer, ठीक है। आगे देखिए, What is the term called for a market structure in which only a few seller offer similar or identical product? देखिए, तो ये आपके एग्जाम में पूछा, पहले पूछा भी गया, ठीक है। तो उस बाजार को हम क्या बोलते हैं जहां पर एक से ज्यादा, मतलब दो तीन चार हमारे पास ऑप्शंस हो जाते हैं, लेकिन ये दो तीन चारों जो है ना, ये आइडेंटिकल सामान बेचते हैं, मतलब एक ही तरह बेचेंगे। दो तीन लोग हो चुके हैं लेकिन सामान एक से है इनके, तो ऐसे मार्केट को हम क्या बोलेंगे, ये आपसे पूछा गया, इसका आंसर क्या है? What is the right answer? इसे हम क्या बोलते हैं? इसे हम बोलते हैं oligopoly. Option number D is the right answer. पहले हमने क्या बोला था? सिंगल व्यक्ति, मोनोपोली। दो तीन व्यक्ति का मार्केट ओलिगोपोली। इसका मतलब क्या है दोस्तों, इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? देखिए, इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आपका ये पेप्सिको एंड कोक है ना दोस्तों। अगर आप बेवरेज की बात करते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स की बात करते हैं, पूरे दुनिया में, केवल इंडिया में नहीं, पूरे दुनिया में आप देखें तो यही दो कंपनियां हैं जो कोल्ड ड्रिंक्स बनाती हैं, यही दो कंपनियां हैं। और इन्होंने कैसे देखो मार्केटिंग की है, देखो कैसे मार्केटिंग की है। देखो अगर ये 300 एमएल निकालती है तो ये भी 300 एमएल निकालते हैं, ये 200 एमएल निकालती है, ये भी 200 एमएल निकालते हैं, हाँ? इनका प्राइस अगर आठ रुपए है तो इनका भी आठ रहेगा, कभी चेंज नहीं होगा, कभी चेंज नहीं होगा। और बहुत लोगों को तो पता ही नहीं होता कि जो कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं वो किसकी है। मतलब फॉर एग्जाम्पल जैसे इनके पास पेप्सी है तो इनके पास थम्सअप है, इनके पास स्लाइस है तो इनके पास माजा है, इनके पास सेवन अप है तो इनके पास माउंटेन ड्यू है, सेम एकदम फ्लेवर। तो यही दो कंपनियां हैं, ये और किसी कंपनी को मार्केट में आने भी नहीं देती हैं, है ना। तो कहने का मतलब ओलिगोपोली। अब ये मत बोलना कि सब फ्रूटी भी है और रेडबुल भी है। देखिए फ्रूटी जो है ना वो केवल इंडिया के सेगमेंट में आती है, और फ्रूटी को हम ऐड भी कर लेंगे तो तीसरी कंपनी बन गई बस।
रेड बुल को ऐड किया चौथी कंपनी, और क्या हुआ? तो फ्यू का मतलब क्या हुआ? फ्यू तक दस तक आते हैं, दस तक अगर कंपनी है तो फ्यू में आती है वो, ठीक है। दस के ऊपर है तो फिर वो मोनोपोलिस्टिक हो जाएगी, ठीक है, तो ओलिगोपोली। ठीक दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन की। चलिए क्या है क्वेश्चन देखिए, Which of the following terminology define outright purchase and sale of the government security for injection and the absorption of durable liquidity by the central bank of a country? देखो मैं इसलिए बोलता हूं कि आपके एग्जाम में लैंग्वेज फाइनेंस की बड़ी टफ आती है, है ना। तो अब क्या लिखा है यहां पर देखिए, अगर हम ध्यान से देखें तो परचेज एंड सेल लिखा हुआ है सिंपल भाषा में, गवर्नमेंट सिक्योरिटी की बात हो रही है for the injection and the absorption. मैं यही सब वर्ड यूज करता हूं इसीलिए आपने, है ना। तो ये क्या है दोस्तों, क्या इसका आंसर होगा? देखिए इसका आंसर क्या होगा, तो आप लोग क्या बोल रहे हो, ओपन मार्केट ऑपरेशन। तो क्या हमारा ओपन मार्केट ऑपरेशन ठीक है, सही आंसर? बिल्कुल सही आंसर है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, खुले बाजार क्रिया। Option number A is the right answer. Open market operation monetary policy का एक सबसे बढ़िया इंस्ट्रूमेंट ओपन मार्केट ऑपरेशन। इसमें क्या होता है गाइस, अगर मान लीजिए ये हमारा देश है, ठीक, और हमारे देश में पैसा लिक्विडिटी ये है, अगर मान लीजिए लिक्विडिटी बढ़ी हुई है, ठीक है, क्यों बढ़ी हुई है? क्योंकि हमारे देश में पांच बैंक काम करते हैं और इन पांचों बैंक के पास एक एक लाख रुपए, यानी हमारे बैंकिंग सिस्टम में पांच लाख रुपए, ठीक है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया चाहता है कि हमारे देश में पैसा कम हो जाए, मतलब जितना लोन जा रहा है इससे इन्फ्लेशन आ रहा है, तो रिज-, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को पैसे कम करवाने हैं देश में। तो इसमें क्या होता है, इसमें reserve bank of India in bank के पास आएगा और इनसे क्या बोलेगा कि देखो भाई हमारे पास कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटी पड़ी हुई है और हम इसको बेचना चाह रहे हैं, ठीक है। और जो सिक्योरिटी है वो कितने की है, वो बीस हजार रुपए की है, पांच सिक्योरिटी हमारे पास, बैंक रेडी खरीदने के लिए। अब इस बैंक ने खरीदा, इसने खरीदा, इसने खरीदा, इसने खरीदा, इसने खरीदा, यानी पहले बैंक के पास एक लाख रुपए थे सारे के पास। अब इन सा-, इन सबों ने क्या किया, बीस बीस हजार रुपए आरबीआई को दे दिए। यानी कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इन बैंकों को सिक्योरिटी सेल की और इनसे एक लाख रुपए एब्जॉर्ब कर लिया, तभी ना मार्केट में पांच लाख होगा, सॉरी चार लाख हो जाएगा। तो पहले पांच लाख रुपए था तो बैंक हमारे देश में पांच लाख के हिसाब से लोन बांट रहे थे, अब चार लाख होगा तो बैंक चार लाख के हिसाब से लोन बांटेंगे, तो पैसा अपने आप कम हो जाएगा, तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए reserve bank of India government security sale करते हैं, और उसका उल्टा रिसेशन कंट्रोल करने के लिए government of India government security purchase करेंगे बैंक से। तो मेरे ख्याल से आपने मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ी होगी और आपको ये कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर होगा, ठीक है।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Next question, question number 8, the rupee symbol of Indian rupee consist of how many horizontal line? तो भारत का जो रुपए है, जो सिंबल उसका है, उसमें कितनी हॉरिजॉन्टल लाइन है? एक है, दो है, तीन है, चार है। None of this, what is the answer? तीन है नवीन सर। मतलब अगर ध्यान से देखें तो ये ऐसे होता है, मतलब अगर रुपीस की हम बात करें, मतलब फॉर एग्जांपल, तो ये ऐसे बनता है। तो हमें तो दुइया दिखाई पड़ रही है, एक ये और एक ये horizontal. Option number B is the right answer. तीन, मुन्ना दास तीन बोल रहे हैं, वाह भाई वाह। तुम लोगों ने मयंक चौक नहीं, कौन, महिमा चौहान तीन बोल रही हैं। आप लोगों ने कुछ नया करेंसी लगा दिया क्या देश में हमारे? हमें तो ये दो ही मालूम है केवल। शोभित सर आइडिया में कंप्यूटर आएगा? हाँ आएगा, सौ नंबर का आएगा कंप्यूटर, सौ नंबर का कर लेना भाई, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या पूछा गया आपसे? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि cash management bill are issued for maturity period less than how many days. तो आपका जो सीएमबी होता है इसकी मैच्योरिटी कितने दिन से कम होती है, ये आपसे पूछा गया। कैश मैनेजमेंट बिल इसकी मैच्योरिटी कितने दिन से कम होती है, ये आपसे पूछा गया। आंसर हमारा क्या होगा? देखिए दोस्तों, नवीन सर बोल रहे हैं 364 डे से कम होता है। अच्छा, एसकेपी बोल रहे हैं 91 डेज से, तनुज 91 डे बोल रहे हैं, रश्मिता डी बोल रही हैं। तो इसका आंसर क्या होगा हमारा? तो कैश मैनेजमेंट बिल की मैच्योरिटी हमेशा 91 डे से कम होती है। सॉरी, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है। अब ये है क्या दोस्तों, अगर आप लोग मेरी क्लास कॉन्टिन्यूअस कर रहे हैं तो मैंने आपको ट्रेजरी बिल पढ़ाया था। ट्रेजरी बिल, ट्रेजरी बिल एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है, है ना दोस्तों। देखिए, तो अगर हम ट्रेजरी बिल की बात करें तो ट्रेजरी बिल जो है ये हमारे देश में 91 डे, 182 डे और 364 डे के लिए इश्यू होती है, ठीक। तो हमारे देश में बहुत सारे बिजनेसमैन ऐसे हैं जिन्होंने हमारी सरकार से डिमांड किया कि आप ट्रेजरी बिल को और कम दिन के लिए भी इशू करिए, क्योंकि 91 डे बहुत ज्यादा है, 3 महीने। हमें 7 दिन के लिए, 14 दिन के लिए, 20 दिन के लिए पैसे निवेश करने हैं, लेकिन आपका 91 डे है। तो बिजनेसमैन की डिमांड पे क्या हुआ, भारत सरकार ने कैश मैनेजमेंट बिल पेश किया, ठीक। कब पेश किया? इन 2010। और ये भी क्या है दोस्तों, ये भी एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी ही होती है, ठीक। तो जिसको पैसे इसमें लगाने लगा सकता है, इसकी मैच्योरिटी 91 डे से हमेशा कम रहेगी, हमेशा। मतलब मैक्सिमम कितना रहेगा? मैक्सिमम 90 डेज, उसके ऊपर जा नहीं सकता ये, ठीक है। 10 दिन के लिए, 20 दिन के लिए, 50 दिन के लिए, जैसे मन वैसे निवेश करिए, लेकिन मैक्स टू मैक्स आप 90 डेज के लिए निवेश कर पाएंगे, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है।
आपके बैंक एग्जाम के लिए आ, आ, कितना मार्क्स है उससे मतलब नहीं है, आरबीआई ग्रेड बी का एग्जाम थोड़ी ना है ये, तो आप बिल्कुल एसबीआई का फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों, 90 डेज मैक्सिमम, लेस देन 90 डेज हमेशा याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। Which option is an investment issued by a startup company evidencing receipt of money initially as debt which is repayable at the option of the holder? देखिए दोस्तों, अगर आप current affairs पढ़ते हैं तो current affairs में ये पॉइंट था, इसे हम क्या बोलते हैं, इस एक स्टार्टअप को जब पैसे की नीड पड़ती है तो स्टार्टअप जो होता है ये पैसा उधार लेता है इसके थ्रू, जो कि बाद में रीपे किया जाता है। आंसर क्या होगा हमारा, देखिए what is the right answer. तो इसका आंसर हमारा क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, देखिए अभी अगर आपको याद होगा तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपना एक गाइडलाइन इशू किया था। क्या इशू किया था कि जो कन्वर्टिबल नोट है, ठीक, अब कोई भी इन्वेस्टर 10 साल से पहले इसे कन्वर्ट नहीं कर पाएगा। अब इसका मतलब क्या था, 10 साल, इसे याद कर लीजिएगा, ये आपका current affairs का भी पॉइंट है, ठीक है। अब ये कन्वर्टिबल का मतलब क्या होता है, सुनना बहुत ध्यान से। देखो जैसे मान लो कि तनुज नामदेव, ठीक, इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक स्टार्टअप किया, ठीक, और स्टार्टअप के लिए क्या हुआ, इनको पैसे की नीड थी, ठीक है। तो नवीन सर के पास से गए और नवीन सर से बोले कि पैसा हमको उधार चाहिए। तो नवीन सर ने मान लो इनको 1 करोड़ रुपए उधार दे दिए, उधार दे दिए थ्रू कन्वर्टिबल नोट, ठीक, 1 करोड़ रुपए उधार दे दिए। अब जो तनुज हैं इनके पास 1 करोड़ उधार है इनका नवीन सर का। अब क्या हो दोस्तों, देखिए, अब मान भाई सिंपल सी बात है, स्टार्टअप आप कर रहे हो तो आपको प्रॉफिट हो जाए ऐसा होता नहीं है, बहुत करना पड़ता है, संघर्ष करना पड़ता है भाई, बहुत करना पड़ता है। अब तनुज भाई काम कर रहे हैं लेकिन वो प्रॉफिट को हो नहीं रहा है, ये पैसे कमा नहीं पाए। अब 5 साल हो गए, अब 5 साल हो गए, जैसे ही 5 साल हो गए तो नवीन सर की आंखों में चमक आ गई, ये आप इसकी कंपनी हम ले लेंगे। कैसे देखो, अब नवीन तो कन्वर्टिबल नोट का मतलब क्या होता है, इसका नाम ही कन्वर्टिबल है, इसका मतलब क्या होगा। अब नवीन सर ने 1 करोड़ रुपए दिए थे तनुज नामदेव को, मान लो तनुज नामदेव के पास टोटल 10 करोड़ रुपए हैं, ठीक है, इतने पैसे हैं। तो नवीन सर बोल रहे हैं कि मेरा पैसा वापस करो, आप नहीं कर पा रहे हो। तो जैसे ही 5 साल बीतेगा तो जो इन्वेस्टर है उसके पास अधिकार था कि वो क्या करेगा, भाई 10 करोड़ रुपए का 1 करोड़ कितना होता है, 10 करोड़ रुपए का 1 करोड़ कितना होता है, 10%, 20 कितना होता है, 10 करोड़ रुपए का 1 करोड़ रुपए कितना होता है बताइए जरा, बोलो।
ठीक, दस करोड़ रुपए का एक करोड़ की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, कितना, टेन परसेंट। तो नवीन सर के पास अधिकार है कि नवीन सर क्या बोले कि तुम पैसा दे नहीं पाओगे हमारा, तुम एक काम करो, तुम अपने कंपनी का टेन परसेंट शेयर हमको दे दो, ठीक। तो इससे क्या फायदा हो जाएगा कि अब तनुज नामदेव की जो कंपनी है प्रॉफिट में जाएगी तो प्रॉफिट कितने परसेंट इनको मिलेगा। तो पहले ये इन्वेस्टर करते थे, जैसे ही पांच साल पूरे होते थे इन्होंने क्या किया, अपने कन्वर्टिबल नोट से अपने उधार को कन्वर्ट कर दिया शेयर में। लेकिन अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने दस साल बोल दिया है कि दस साल से पहले आप कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये याद रखिएगा, आई थिंक आपको ये इंफॉर्मेशन क्लियर हो गई क्या मैं बोलना चाह रहा था। तो कन्वर्टिबल नोट स्टार्टअप इशू करते हैं उधार लेने के लिए। इसमें इन्वेस्टर का फायदा ये होता है कि अगर ड्यूरिंग द टाइम कंपनी पैसा पे नहीं कर पाई आपको पैसा वापस, तो आप अपने उधार को शेयर में कन्वर्ट कर सकते हो। तो पहले इसकी टाइम लिमिट पांच साल थी, अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसकी टाइम लिमिट दस साल कर दी है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, next point. What is the limit on the amount of money which can be sent under the money transfer service scheme, MTSS? आपके एग्जाम में एमटीएसएस का फुल फॉर्म भी पूछा गया, ठीक है। तो क्या बोला गया दोस्तों कि what is the limit of the amount money which can be sent under money transfer service scheme. तो ये आरबीआई की स्कीम है दोस्तों, ये आरबीआई की स्कीम है। और इसमें क्या होता है, इसमें कोई बाहर का नागरिक, जैसे फॉर एग्जांपल यूएसए, अब मान लीजिए यूएसए में आप हो और आपको अपने घर में पैसे भेजने हैं इंडिया, तो आप एमटीएसएस के थ्रू इंडिया पैसे भेज सकते हो। लेकिन ये केवल वन वे है, आप पैसा भेज सकते हो केवल इंडिया में, रिसीव नहीं कर सकते हो। तो एमटीएसएस एक तरह का प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप विदेशों से पैसा इंडिया भेज सकते हो, इंडिया से रिसीव नहीं कर पाओगे, वन वे है केवल ये। कितना लिमिट है इसकी, इसकी लिमिट कितनी है दोस्तों? तो इसकी लिमिट है एक बार में ढाई हजार dollar, option number C. MTSS फिर देख लो, मनी ट्रांसफर सर्विस स्कीम। इस स्कीम के तहत रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया किसी इंडियन नागरिक को आपको अलाउ करता है कि आप विदेशों से पैसा अपने अकाउंट में ले सकते हो, लेकिन एक बार में, एक बार में मैक्सिमम कितना, ढाई हजार डॉलर, उसके ऊपर नहीं, उसके ऊपर नहीं, एक बार में ढाई हजार डॉलर। और ये केवल वन वे है, आपके अकाउंट में पैसा आ सकता है, भेज नहीं सकते हो आप, ठीक है। तो एक बार में ढाई हजार। अच्छा, एक साल में कितना होगा देखो यहाँ पे, देखो तो ढाई हजार रुपए की लिमिट है दोस्तों, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करें एडन, thirty remittances can be received by a single individual beneficiary under the scheme during a year. यानी एक साल में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपको तीस बार मौका देती है, आप थर्टी टाइम एमटीएसएस से पैसा ले सकते हो एक बार, एक साल में तीस बार। लिमिट कितनी है एक बार में? ढाई सौ डॉलर, उसके ऊपर नहीं, ठीक है दोस्तों, देख लीजिएगा।
ठीक, एक साल में थर्टी टाइम आपके पास है, आप इसका यूज करके पैसा ले सकते हो, आप भेज नहीं सकते हो, और एक बार में ढाई हजार डॉलर बस, उसके ऊपर नहीं। तो seventy five thousand dollar in a one year, simple सा मतलब है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़े हम लोग, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, अब ये सब करंट के टॉपिक हैं आपके, है ना। इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन, आपने नाम सुना होगा, द इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम 2021, ठीक, of the Reserve Bank of India has been formed by combining how many earlier ombudsman scheme. तो हमारे देश में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने और मोदी जी ने वन नेशन वन ऑम्बुड्समैन की थ्योरी दी थी और इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम 21 निकाली थी। तो इसमें कितने ऑम्बुड्समैन मर्ज हुए हैं ये आपसे पूछा गया है, और आंसर हमारा क्या होगा, आंसर हमारा क्या दोस्तों देखिए, तो इसमें इसका आंसर होगा तीन, ऑप्शन नंबर बी। तो हमारे देश में पहले तीन ऑम्बुड्समैन थे अलग अलग, इनको मर्ज कर दिया गया है और अब इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम बन गया। तो ये तीन कौन कौन से देखिए दोस्तों, कौन से देखिए, पहला बैंकिंग ऑम्बुड्समैन स्कीम 2006, एक ये मर्ज हुआ है, ठीक। दूसरा ombudsman scheme for the non banking financial company 2018, यानी एनबीएफसी ऑम्बुड्समैन 2018, ठीक। और तीसरा ombudsman scheme for the digital transaction 2019, यानी डिजिटल ट्रांजैक्शन ऑम्बुड्समैन। तो ये देख लीजिएगा, इनका ईयर 2006, 2018 और 2019, इन तीनों को मर्ज कर दिया गया और क्या बन गया, इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम 2021। ये का, काफी अच्छा पॉइंट याद करने के लिए, एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से, तो एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो एक पॉइंट दोस्तों ये कर लीजिएगा। तो banking ombudsman, NBFC ombudsman and digital transaction ombudsman को मर्ज करके इंटीग्रेट बना दिया गया 21 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन। आपसे क्या पूछा गया, the integrated ombudsman scheme 21 will provide cost free, मतलब कोई कॉस्ट नहीं है आपका, redress of customer complain involving deficiency in service rendered by entity if not resolved to the satisfaction of the customer or not replied within a period of how many days by the regulated entity. अच्छा, अब देखो, मैं हमेशा वो क्वेश्चन की लैंग्वेज टफ कितनी है, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आराम से डालोगे आप। देखता हूँ क्या इसका आंसर दोगे आप लोग। अब यहाँ पे छोड़ता हूं मैं, ठीक है। तो यहाँ पे एसकेपी बोल रहे हैं, ए मतलब 31 डेज, रश्मिता 30 दिन बोल रही है, मौसम 30 बोल रही है, किरण 25 बोल रही है। देखिए इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, देखो दोस्तों इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए मैं आपकी बात करता हूं, ठीक है, मैं आपकी बात करता हूं, मैं मानस की बात करता हूं। मानस एक दिन मानस खूब बढ़िया चश्मा वश्मा लगाकर बैंक में गए, है ना, और इन्होंने एक चेक जमा किया बैंक के पास, ठीक, चेक जमा किया। अब वो चेक मान लो बैंक ने अपने पास रख लिया और बोले जाओ पेमेंट हो जाएगा, और क्या हुआ कि गलती से बैंक से वो चेक खो गया।
खो गया कहीं, ठीक। अब मानस वेट कर रहे हैं, इनको पैसा नहीं मिला, तो मानस क्या किए, मानस बैंक में आए और मानस ने कंप्लेन कर दी कि भैया हमने चेक लगाया था, हमारा पैसा क्यों नहीं हो रहा है। अब कंप्लेन हो गई, आज कंप्लेन हो गई, तो आपने आज कंप्लेन कर दिया, ठीक। अब बैंक के पास कंप्लेन आपकी पड़ी हुई है, तो अगर बैंक ने 30 दिन ले लिए और आपकी कंप्लेन पर बात नहीं सुनी, जिस दिन आपने कंप्लेन किया उस दिन से 30 दिन, ठीक, बीतते ही आप एलिजिबल हो इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन में कंप्लेन करने के लिए, ठीक है। 30 दिन, यानी आपको अपने बैंक को या अपनी एनबीएफसी को या जो भी आपकी फिनटेक कंपनी है डिजिटल ट्रांजैक्शन में, आपको 30 डेज देने पड़ते हैं। ऐसा नहीं है कि अपना सुबह उठे अपना जमाई लिए कि चलो चलते हैं आज यहां पे बात कर लेते हैं इनसे, ऐसा नहीं, आपको 30 डेज देने पड़ेंगे पहले। अगर उसके बाद मतलब ये, अगर ये बीच में रिजॉल्व करते हैं ठीक है, नहीं करते हैं तो आप यहां पर जा सकते हो। हाँ, रिजर्व बैंक ने क्या बोला है कि आगे आने वाले 2 सालों में वैसे भी ये लिमिट हम बंद कर देंगे, खत्म कर देंगे, लेकिन अभी 30 दिन है, ठीक है दोस्तों। तो ये 30 दिन है, याद रखिएगा ये चीज, ठीक। आगे बढ़े, आगे दो साल खत्म हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। Next question, the integrated ombudsman scheme 21 of the Reserve Bank of India include under the ambit of non scheduled primary cooperative bank with the, क्या ऑप्शन होगा देख लीजिए, ऑफ हाउ मेनी अमाउंट। दोस्तों पहले हमारे देश में नॉन शेड्यूल्ड कोऑपरेटिव बैंक जो है ये, ये, अ, ऑम्बुड्समैन नहीं आते ऑम्बुड्समैन में, लेकिन अब ये आएंगे। लेकिन आरबीआई की शर्त क्या है कि इनका क्या होना चाहिए, कितने अमाउंट का, ये देख लीजिए आप लोग। पहले हमारे देश में non scheduled commercial bank banking ombudsman के दायरे में नहीं आते थे, लेकिन अब आएंगे। लेकिन वही आएंगे जिनके पास, नवीन सर बोल रहे हैं असेट साइज 500 करोड़ का होगा, अच्छा ऑप्शन बी। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा जिनके पास असेट साइज, सॉरी सॉरी जिनके पास डिपॉजिट, अरे असेट नहीं है डिपॉजिट है भाई, जिनके पास डिपॉजिट साइज ऑफ 50 करोड़ रुपए है, ठीक है। तो जिनके पास कस्टमर का डिपॉजिट कम से कम 50 करोड़ रुपए उसके ऊपर पड़ा हो, हाँ डिपॉजिट है, ठीक से याद कर लो भाई लोग, 500 नहीं 50 करोड़ रुपए, क्योंकि ये नॉन शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक, इतना बड़ा बैंक होगा ही नहीं, पहली बात है, है ना। तो जिनके पास कस्टमर का डिपॉजिट कम से कम 50 करोड़ रुपए पड़ा हो, तो डिपॉजिट और 50, ठीक, याद कर लीजिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं next point. Reserve Bank of India has set up its centralised receipt and processing centre for integrated ombudsman scheme 21 with city. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन स्कीम के लिए एक सेंटर बनाया है, जहां पर सारी कंप्लेन, सारे सब कुछ यहां पे होंगी, है ना, सब कुछ यहां पर। जैसे आप टोल फ्री पे कॉल करते हो तो यहां पे आएगा कॉल, ठीक। तो कहां बना, यहां से पूछा गया।
हेलो जी, ठीक है दोस्तों, हमारा आंसर क्या होगा देखिए यहाँ पे, और हमारा आंसर हो जाएगा चंडीगढ़, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर है। चंडीगढ़, दिल्ली चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ में याद रखना, चंडीगढ़ में है Chandigarh, option number D is the right answer, ठीक है। Next question, who would be appellate authority under the integrated ombudsman scheme 2021? कौन बोल रहा है? अरे क्लास में मैम, सब क्लास करते सब एक बार 50 कॉल कर देंगे सब। दोस्तों व्हाट इज द आंसर? और यहाँ पर आंसर क्या होगा? अरे नवीन सर बहुत मेहनत की जरूरत पड़ने लग रही है मुझे। इसका आंसर होगा executive director, option number C is the right answer. Change हो गया है ना सर, अभी चेंज हो गया सब चीजें भैया, ठीक है। ये कौन है देख लीजिए यहाँ पे भी, the executive director in charge of the consumer education and the protection department of RBI. Executive director in charge of the consumer education and protection department of RBI, ये अपीलेट अथॉरिटी होने वाला है स्कीम का, ठीक है, याद रखिएगा। डिप्टी गवर्नर चेंज हो गए हैं, वो नहीं रह गया है नियम, नया नियम पढ़े नहीं ठीक से लग रहा है आप लोग। हाँ चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the toll free number of centralise, जो मैं बोल रहा था toll free number centralised helpline processing centre is 1448, याद कर लो ये 14448। तो कॉल सेंटर टोल फ्री का नंबर देख लीजिए आप लोग of RBI will be operational in how many languages. तो इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन का टोल फ्री नंबर 14448 है, ठीक है, 14448 है। तो बस आपको ये बताना है कि कितनी भाषाओं में ये है, चंडीगढ़ में ही है ये भी सेंटर, ठीक है। What is the right answer? यहां पे पूजा बोल रही है 10 लैंग्वेज में, हाँ मानस बोल रहे हैं 8 भाषाओं में है, तो इसका आंसर होगा 10 भाषा, option number C is the right answer. Total 10 भाषाओं में आप कॉल कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, इंक्लूडिंग हिंदी इंग्लिश, 10 भाषाएं हैं पूरी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, what is the maximum amount of compensation that the RBI ombudsman can award? यानी जो ये इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन है ये मैक्सिमम कितने अमाउंट का कंपनसेशन या फिर केस सुन सकता है, ये आपसे पूछा गया। भाई अगर आपकी बैंक से या एनबीएफसी से या डिजिटल ट्रांजैक्शन कुछ भी है आपका, अगर कोई कंप्लेन होगी तो अमाउंट की होगी, तो इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन में आप कितने अमाउंट की कंप्लेन कर सकते हैं, ये आपसे पूछा गया। आंसर हमारा क्या होगा? तो आपका आंसर 20 लाख रुपए है। सुनना वो ध्यान से, देखिए इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन की हम बात कर रहे हैं, जो कंप्लेन आपकी होगी या तो बैंक की होगी कोई कंप्लेन, है ना, या कोई एनबीएफसी की होगी, और या फिर कोई डिजिटल ट्रांजैक्शन की होगी। अगर बैंक की कंप्लेन जाती है, ठीक, तो मैक्स लिमिट कितनी है दोस्तों? 20 लाख रुपए, ठीक। अगर किसी एनबीएफसी की जाती है दोस्तों तो मैक्स लिमिट 10 लाख रुपए इसकी है। और अगर डिजिटल ट्रांजैक्शन आती है, ठीक है, तो मैक्स लिमिट 20 लाख रुपए है। अब यहां पर क्या है दोस्तों, यहां पर आपने कुछ पूछा थोड़ी ना है कि हम बैंक का पूछ रहे हैं, एनबीएफसी पूछ रहे हैं, तो कॉमन सेंस की बात है, मैक्स पूछा तो 20 लाख रुपए है ना, तो याद रखिएगा। तो option number C is the right answer. Next question दोस्तों, अगर आपकी कंप्लेन इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन में मेंटल हैरेसमेंट की है, ठीक, मेंटल हैरेसमेंट, या फिर या फिर क्रेडिट कार्ड की है, क्रेडिट कार्ड, तो आपका मैक्सिमम कितने अमाउंट का केस सुना जाएगा, ये आपसे पूछा गया। <laughs> ठीक है, यहां पे क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे, अगर आप इंटीग्रेटेड ऑम्बुड्समैन में कंप्लेन कर रहे हो मेंटल हैरेसमेंट का या फिर क्रेडिट कार्ड का, तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? इसका आंसर होगा हमारा 1 लाख रुपए, याद रखिए भाई। तो 1 lakh is the highest limit, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the maximum period of appointed of an ombudsman और, और deputy ombudsman of RBI time? यानी आपसे क्या पूछा गया है कि ऑम्बुड्समैन का जो मैक्सिमम टाइम पीरियड होता है वो कितना होता है, ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। डिप्टी ऑम्बुड्समैन जो होते हैं वो ऑम्बुड्समैन की हेल्प करने के लिए होते हैं, और अगर ऑम्बुड्समैन नहीं है तो वहां पर वो काम करते हैं उनकी जगह पे। तो ये कोई स्पेसिफिक होता नहीं है, बस आप टाइम पीरियड बताओ कि एक ऑम्बुड्समैन जो है वो कितने साल के लिए अपॉइंट होता है, ये आपसे पूछा गया। आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन लाख, तीन साल, option number B is right answer, 3 साल। तो बैंकिंग ऑम्बुड्समैन जो है वो 3 साल के लिए अपॉइंट होते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है दोस्तों। आगे बढ़े, next question. Reserve Bank of India has launched the Reserve Bank of India Retail Direct Scheme for which of the following target group? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Reserve Bank of India Retail Direct Scheme, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, आरडी, मतलब, अ, आरबीआई आरडी स्कीम किसके लिए, ये आपसे पूछा गया। What is the right answer? RDG बोलते हैं, रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Reserve Bank of India retail direct scheme launch की है, किसके लिए? बैंक के लिए, for the retail investors, for the corporates, for the all of these, for the not these. Answer हमारा क्या होगा? देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को करने से पहले समझ लो, ठीक, कुछ बातें।
एक्चुअली uh, अभी आप लोग पता नहीं फाइनेंशियल मार्केट पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो मुझे नहीं मालूम, या आप मुझसे पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो मुझे नहीं मालूम। अगर दोस्तों आपने फाइनेंशियल मार्केट पढ़ा होगा तो आपने ये भी पढ़ा होगा कि फाइनेंशियल मार्केट दो पार्ट है, एक मनी मार्केट और एक capital market. Money market for the short term and capital market for the long term, ठीक है। तो मनी मार्केट में क्या है गाइस, मनी मार्केट बेसिकली बड़े प्लेयर्स के लिए, बैंक्स के लिए, गवर्नमेंट के लिए, स्टेट गवर्नमेंट, बड़ी बड़ी कंपनीज, यही लोग आपस में पैसे उधार और ले-, लेते रहते हैं। हाँ, कैपिटल मार्केट में we can invest like in the share market, in the mutual funds, but money market में हम लोग के लिए कोई जगह नहीं थी अभी तक। वी आर रिटेल इन्वेस्टर। हमें क्या बोला जाता है? रिटेल इन्वेस्टर, क्योंकि भाई हम लोग 500 या 1000 करोड़ रुपए निवेश नहीं करते हैं। हम कितना निवेश करते हैं? 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, बस मैक्सिमम। वी आर फुटकर इन्वेस्टर, रिटेल इन्वेस्टर, इन्वेस्टर। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया चाहती है कि मनी मार्केट में और specially in government security retail investor का पार्टिसिपेशन बढ़े। कैसे होगा? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपको आपका अकाउंट खोलेगी अपने पास, जिसे हम क्या बोलेंगे? Retail direct gilt account, RDG account, और उसके थ्रू आप मनी मार्केट में ट्रेजरी बिल्स में या गवर्नमेंट सिक्योरिटी में निवेश कर सकते हैं। तो बेसिकली ये जो स्कीम आई है ये हमारे लिए आई है। Retail investor, option number B is the right answer. दोस्तों next question, under the RBI RD scheme launch by Reserve Bank of India, investor can buy and sell government security on the NDS OM. What does NDS OM stand for? यानी रिटेल डायरेक्ट स्कीम में जो रिटेल इन्वेस्टर हैं वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एनडीएस ओएम प्लेटफॉर्म पर अब ऑक्शन कर सकते हैं। मैंने आपको पढ़ाया भी है दोस्तों कि ट्रेजरी बिल कहां ऑक्शन होता है, नेगोशिएटेड डीलिंग सिस्टम, आपको याद होगा। तो एक रिटेल इन्वेस्टर भी वही करेगा। तो इसका पूरा नाम है एनडीएस ओएम। क्या है फुल फॉर्म देखिए आप दोस्तों, what is the right answer? तो इसका आंसर है negotiated dealing system order matching, option number C is the right answer. तो ये वो प्लेटफॉर्म है आरबीआई के, आरबीआई का जिस पर रिटेल इन्वेस्टर गवर्नमेंट सिक्योरिटी के लिए ऑक्शन खरीदे बेचेगा मतलब। तो negotiated dealing system order matching याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट, क्या पूछा गया? Payment for transaction done on the RBI RD scheme can be done via which of the following account type. यानी कि जो आप पेमेंट करोगे बेसिकली वो किस अकाउंट से आप करोगे। देखिए तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करेगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपका आरडीजी अकाउंट खोलेगा। तो इसका मतलब क्या है, रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट, ठीक है, ठीक, और इसको आपके सेविंग अकाउंट से लिंक कर देगा, ठीक। तो जो सेविंग अकाउंट पैसा पड़ा हुआ है आपका, जो पैसा पड़ा हुआ है वहीं से आप ट्रांजैक्शन करोगे। तो सीधे आप यूपीआई से भी ये ट्रांजैक्शन कर सकते हो, और इसकी लिमिट कितनी है, 5 लाख रुपए। मैंने आपको पढ़ाया भी था एक दिन, है ना। तो आप चाहो तो यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो, क्योंकि आपका जो ये आरडीजी अकाउंट है वो आपके सेविंग अकाउंट से लिंक रहता है आपका, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों, मेरा क्रेडिट कार्ड है, तो जो मेरा क्रेडिट कार्ड है ना वो मैं अपने इंटरनेट बैंकिंग से ही पे करता हूं, मतलब अपने सेविंग अकाउंट से ही पे करता हूं अपना क्रेडिट कार्ड बिल्स। सेम ऐसे ये भी है, ठीक है। तो saving account is the right answer, option number B हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, which of the following will act as aggregator for the Reserve Bank of India India retail direct scheme. दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि अगर भाई आप एक कस्टमर हो, आपने अपना पैसा लगाया, ठीक, आपका पैसा गवर्नमेंट के पास गया, वहां से सिक्योरिटी मिली, आपको दी जाएगी, ठीक। फिर क्या होगा, एक टाइम पीरियड के बाद आप ये सिक्योरिटी वापस करोगे तो पैसा आपको मिलेगा वापस आपका, ठीक है। तो कहने का मतलब भाई सिंपल सी बात है, आप Reserve Bank of India government से डील कर रहे हैं, तो क्या इनके पास इतना समय है कि ये आपका डेटा सेव करेंगे, ये बंदा इतना पैसा लगाया है इसको इतना पैसा वापस चाहिए? नहीं। तो भारत सरकार ने और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसके लिए अपना एजेंट बनाया हुआ है। किसे बनाया हुआ है? किसे बनाया हुआ है? एक क्वेश्चन में बताया कि सर क्या यह क्वेश्चन पेपर में आएगा? इसका आंसर क्या है? CCIL, clearing corporation of India limited, clearing corporation of India limited. किसी भी चीज में अगर आप पेमेंट की बात करोगे तो चाहे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हो चाहे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो, इनका काम यही करते हैं, clearing corporation of India limited, ठीक। तो clearing corporation of India limited option number A हमारा सही आंसर है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, next point, which of the following is not a mandatory requirement for the opening RDG account with RBI? यानी दोस्तों जब आरडीजी अकाउंट आप खोलते हो, दो आ गया ना RDG, retail direct deposit account, ठीक, तो उसके लिए क्या मैंडेटरी नहीं है, इसके बिना भी काम हो जाएगा आपका, ठीक है। बताइए जरा सर, एसक्यू ने ये सब देखिए वही बात है ना, मैं हमेशा आपसे बोलता हूं कि current affairs क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, सर के ऊपर क्यों जा रहा है, मैं मान नहीं सकता। अगर आपने मेरी क्लास में रिटेल डायरेक्ट स्कीम पढ़ी है, इवन मैं अपने पेड में पढ़ाता हूं, इसे पेड में भी, तो कैसे ऊपर चला जाएगा? आप कभी नहीं पढ़े हो, अपना टीचर बदलिए जिससे आप पढ़ रहे हो, है ना, अपना टीचर बदल दीजिए। इसका आंसर क्या होगा? आधार कार्ड नहीं जरूरी है, ठीक है। देखिए अगर आपको रिटेल इन्वेस्टर आप हैं, आपको निवेश करना है आरडीजी अकाउंट में, ठीक है, तो आपके पास क्या होना चाहिए? देखिए तो रुप सेविंग अकाउंट होना चाहिए आपके पास, ठीक, परमानेंट अकाउंट नंबर पैन होना चाहिए आपके पास, ठीक, और क्या होना चाहिए आपके पास तीसरा, एनी ओवीडी फॉर केवाईसी, केवाईसी के लिए कोई भी मतलब डॉक्यूमेंट, ऐसे मतलब वोटर आईडी कार्ड कुछ भी ऐसा, वैलिड ईमेल आईडी हो गया आपका और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हो गया आपका, बस ये चाहिए, ठीक।
ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं next point. Reserve Bank of India has allowed how many types of retail direct gilt account to be open by individual? यानी आप आरबीआई के साथ कितने टाइप का रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट खोल सकते हैं, ये आपसे पूछा गया। आंसर हमारा क्या होगा? आंसर हमारा क्या होगा? तो आंसर हमारा होगा दो तरह का, एक आपका सिंगल खुद का और एक आप चाहें तो कोई ज्वाइंट अकाउंट अपने पापा के साथ, मम्मी के साथ, वाइफ, कोई भी, मतलब तो दो तरह के, एक सिंगल एक ज्वाइंट। सर जो क्वेश्चन आएँगे वो बता दो, अनस्टॉपेबल बोल रहे हैं, वेब सीरीज नाम ही इनका है। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं, next point. What is the maximum number of nominee that can be nominated in the retail direct gilt account? ठीक है, यानी रिटेल डायरेक्ट गिल्ट अकाउंट में अगर आप नॉमिनी बनाते हो किसी को तो कितने बन सकते हैं लोग? नॉमिनी का मतलब जानते होंगे आप लोग, भाई आपका सेविंग अकाउंट में भी नॉमिनी होते हैं, है ना। What is the right answer? Pinky बोल रही है सर काफी है जो आप पढ़ाना है फिर पढ़ने नहीं है। पिंकी जी एक बात बताइए मेरे मुझे, आप लोग तुरंत पढ़ने गया अभी, मतलब पहले पढ़ने गया आप? आप ये क्वेश्चन मैथ्स वाले टीचर पूछती हैं, टीचर मैथ्स से, रीजनिंग वाले से, इंग्लिश वाले से, कि सर जो आप पढ़ाने वही पढ़ने हो जाएगा। ये मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ, I am really sorry for that. ये मैं आपको नॉलेज दिखा रहा हूँ कि आपके पास नॉलेज है कि नहीं है। आप ये पढ़ थोड़ी ना हो, पढ़ना है तो मेरे पेड बैच में आओ, मैं वहाँ पढ़ाता हूँ। यहाँ मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ आपको, मैं आईना दिखा रहा हूँ। ये पढ़ाई थोड़ी ना होती है। आप इसको पढ़ाई मान रहे हो क्या इसको? ये पढ़ाई मैं पढ़ा रहा हूँ? अरे मैं जो पढ़ा चुका हूँ उसमें क्वेश्चन पूछ रहा हूँ मैं आपसे। अगर आपको नहीं आता है क्वेश्चन आंसर तो उसका मतलब आपको पढ़ने की जरूरत है आपको, और जो पढ़ चुके हैं वो आंसर दे ही रहे हैं यहाँ पर। तो अगर आप ये MCQs को पढ़ाई मान के चल रहे हैं तो फिर आप बहुत गहरे संकट में आप लोग हैं, है ना। ये मैं पढ़ा थोड़ी ना रहा हूँ ये, ठीक है ना सर। तो दो लोग होते हैं नॉमिनी, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो एक पॉइंट हमारा ये था। तो गाइस जैसा मैंने बोला आपको कि देखिए एक बात मेरी समझ लीजिए कि आप जिस लेवल एग्जाम की तैयारी करने के लिए आए हैं वो लेवल काफी बढ़िया है, और अगर आप इसी में बिजी हैं कि क्वेश्चन बता दो कौन सा एक बार एग्जाम में है, या इतना ही पढ़ लें काफी है, इतना ही पढ़ लें काफी है, मतलब इस इंडिया में आप यहाँ पे ऐसे कमेंट करके स्टड बन रहे हो। I think कितने बच्चे मेहनत कर रहे होंगे अपने भविष्य के लिए। अभी प्री का रिजल्ट आएगा, मेंस का रिजल्ट आएगा, आप देखना जरा क्या होता है वहाँ पर। थोड़ा सा मतलब आपको शायद बुरा लगे, लेकिन थोड़ा लेवल बढ़ाइए अपना, वरना बहुत दिक्कत वाली बात हो जा रही है, बहुत हो जाएगी, ठीक है दोस्तों, समझिए इसको, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए। लेवल।